जाहिंड दोस्तों आज फिर से मैं ले आया हूँ विजे पत्ष डिफेंस एजूकेशन की तरफ से मैं विजे शर्मा आज आपके लिए हिमाचल के बारे में जो हमारे सबसे उंचे बड़े पहाड हैं उनकी घाटियों के बारे मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ कि हिमाचल में कौन सी घाटी बड़ी है कौन सा जिला बड़ा है कौन सी डिस्टिक्ट या जिला किसका लिगा अनुपाद किसका शाक्षरता अनुपाद जो है वो सबसे बड़ा है जल विदुत परियोजड़ा कौन सी बड़ी है कौन सी छोटी है आज आज आपके इसी चैनल पे जो है अभी इसी के उपर जो है लाइव आपको इसी साथ साथ दिखाये जाएगा सबसे पहले में आज भी बोलने चाहूंगा कि शेतरफल के नुसार जो है हिमाचल का सबसे बड़ा जीला जो है वो लहौल्स पिती है जो हमारा जो लहौल्स पिती है ये 13,835 वर किलोमेटर तक फैला हुआ है दोस्तों और सबसे अधिक जनसंख्या वाला अगर जिले की बात की जाए तो यह हमारा कांगडा जिला है जिसकी टोटल कुल जनसंख्या है वो 15,10,75 है और सबसे बड़ी नदी की बात की जाए तो हिमाचल की घनतव यानि की डैंस्टी के नुसार जो हो कितनी बड़ी डैंस्टी के जैनी कि चिनाब नदी जो है वो हमारी सबसे बड़ी जो है नदी हिमाचल की जो है घनतव के अनुसार की निजाती है मगर दोस्तों याद रखिएगा कि सबसे लंबी नदी जो है वो सतलुज नदी है जो हिमाचल की है मगर घनतव के अनुसार जो है वो हमारी चिनाब नद तो सतलुज नजी जो वो 320 किलोमीटर लंबी है जो हिमाचल में एंटर होती है और एक्जिट करती है और सबसे बड़ा गलेशियर जो हिमाचल का है वो बड़ा शिगडी है लहौल्स की तीवे हैं सबसे बड़ी प्राकृतिक जील जो है हमारी वो रेनुका जील है सबसे दो मिनट का वीडियो है दोस्तो आप अभी देखेंगे साथ साथ आपको सभी लर्न होते चाले जाएंगे इसको कंटिन्यू रखिएगा दोस्तो सबसे उंची परवत चोंटी जो है वो हमारी शीला है सबसे बड़ी उंचाई की सिंचाई योजना जो है वो शाहनर जो कांगडा में के गगल है और धरमशाला के नियर अबाउट है एशिया का मैज जो सबसे बड़ा अगर हम प्रजनन मतस्य प्रजनन केंदर कहें तो वो दियोली में है जो हमारे ही हिमाचल के बिलासपुर में ये बना हुआ है और सबसे अधिक बलंबा राजमार्क की बात चुका है दोस्तों सबसे बड़ी जल विद्धुत परियोजना जो है वो पारवती परियोजना है जिसकी जो शमता है वो दो हजार इक्यावन 51 मेगावाट है हिमाचल में सबसे बड़ा जो वन जीव अभरन है वो किबर है जो लहौल्स पिती में है सबसे उंची जो जल वि हमारे और सबसे अधिक जनसंख्या व्रिद्धी में जो दरवाला है वो सबसे घनत्व के अनुसार जो अगर हम से पहले बोले कि किस की जो है जनसंख्या किस डिस्टिक की रहती है तो वो हमीरपूर आती है जिसमें जो है हर किलोमेटर के अनुसार जो वो 406 किलोमेटर के ऊ वो बढ़ेती जाल रही है जबसे अदिक अनुसूचित जन जातीय जो में और सबसे अधिक अनुसूचित जन जातीय जो में पाई यह बत्तर प्रतिशत यानि की तक जो है वो वहां पर पाई जाती है तो इस परकार से हमारा ये जो है लंबा और उंचा जो है हिमाचल का जो जीके है वो चलता रहेगा सबसे अधिक जो है शेहरी जंसंख्या वाला जिला जो है वो हमारा शिमला जिला है और शिमला ही हिमाचल कि जो है वो राजधानी गिनी जाती है सबसे अधिक अपराद जो है दोस्तों वो कांगडा में ही होते है और कांगडा में ही ऐसा जो डिस्टिक है जिसमें सबसे छोटे से छोटे जो लगू इकाईया है वो भी कांगडा ही जिला में ही है और सबसे अधिक उपतसीले जो है मंडी जिला में है जिसे हम जो है छोटी काशी के नाम से भी जानते हैं सबसे अधीक सेवों का उतपादन शिमला में होता है बहुत सेव जो है वो शिमला में पाए जाते हैं और हर व्राइटी के जो है सेव जो है वो शिमला में मिलेंगे आपको सबसे जादा मिलेंगे, इसके बाद भरमौर में मिलते हैं, और इसकी कई परजाती हैं वो हीमाचल से एक्सपोर्ट भी की जाती है, और अलग ब्राइटीस में भी इसको डिस्प्यूट की और इंपोर्ट और एक्सपोर्ट करते हैं, तो सबसे इंपॉर्टन रहता है अध्रक का उतपादम हैं, अध्रक का उतपादम कहां होताँ हुता है, और सबसे अध्यूट ब्राइप तो शिमला के कुफरी में ये जो है शिमला डिस्टिक में कहें तो डिस्टिक के अनुसार जो है वो सबसे अधिक उत्पादन किया जाता है और अगर हम आलू अनुसंधान के अंदर की बात करें तो ये जो है वो कुफरी शिमला में जो है वो स्थित है तो सबसे बड़ा जो प पीति जहां पे जो है अब जून से जुलाई के महीने में जो है वहाँ पर जो है ट्रैकिंग यानि कि लोगों का अकर्शन का के अंदर बनता है और सबसे अधिक वर्षा कहां होती है दोस्तों सबसे अधिक वर्षा जो है वह आपके धरमशाला में होती है पैंती सो मिलीमीटर के अनुसार जो है लगबग वहां पर वारिश होती है और सबसे अधिक वर्षा वाला अगर जिला पूछा जाए तो दोस्तों कौन सा होगा कांगडा जिला होगा जिसमें सबसे अधिक वर्षा गिनी जाती है अगर सबसे अधिक गरम जल के स्त्रोत गिने कि कहां गरम जल के स्तरोथ हैं तो दोस्तों, मनी करन मैं जो हैं बहुत ज़ादा है, यानि कि मंडी टिस्टिक में गरम जल के स्तरोथ बहुत जादा पाए जाते हैं सबसे उँचा गाओं गाओं भी कह सकते हैं और सबसे हाई अल्टीट्यूट के ऊपर तो हमारा post office भी वहीं पे ही है all over India का वो है किबर और सबसे विश्व की सबसे उंचा cricket मेदान कहा का है वो चायल है गिना जाता है सोलन में है ये और एशिया का सबसे दूसरा सबसे उंचा बांध जो है वो भाकड़ा बांध है दोस्तों और सबसे लंबा पुल जो है वो यमुना पुल है तो इसी परकार से दोस्तों ये था हमारा आज के लिए शौर्ट कट में तो दोस्तों इसको आप एक बार वीडियो को जुरूर देखे और इस वीडियो को जब देखें तो इसको शेयर जुरूर करें और हमारे जो नई अपडेट्स और जीके के लिए जो है आप जो है इसको सस्क्राइब करें और बेल आइकन दवाना न भूलें क्योंकि हमारी नई वीडियो जो है वो हिमाचल पुलिस के लिए जो है अब जल्दी से जल्दी जो है वो आपके लिए आती रहेंगी ओके थैंक जाहिंदू